मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर की सरकार द्वारा हस्त शिल्प कला को प्रोच साहित करने के उदेश्वे से उद्योग विवाग के माध्यम से मुख्यमंत्री दस्तकार साहिता योजना प्रदेश में चलाई जा रही है जिसमें विवीन परमपरागत कलाओं से जुड़े गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले हिमाचली हस्त शिल्प कारों को 30,000 रुपए तक की कीमत के 9,000 खरीदने पर 75% अनुदान राशी दिये जाने का प्रावधान रखा गया है इसी योजना के तहट जिलाकुलू के पहानाला गाओं की 8 महिलाओं सोमा देवी, कृष्णा, कमला देवी, सुंद्रावती, हीरा दासी, मली देवी, प्रेमलता, देव कला को हत करगा दिये गए गौर तलबे की इस योजना में काष्ट कला, धातो कला, मूर्ती कला, चंबारुमाल, कांगडा पेंटिंग, मिनेचर आर्ट, थंका पेंटिंग, हत करगा पर बुनाई, गलिचा बुनाई, पारंपरिक आमुशन जैसी, बिविन परंपरागत कलाओं से जुडे, गरीबी र से नीचे रहने वाले हिमाचली हस्त शिल्पकारों को इस योजना का लाब दिया जा रहा है। झाले हिमाचली है।